आज है मंगलवार और मैं आ गई हूँ अपने किचन में लंच थाली तैयार करने के लिए। और आज मैं बना रही हूँ, देखिए आज है प्योर अरहर की दाल। और कल मैंने मसूर दाल बनाई थी, इसके लिए बहुत सारे कमेंट्स आए थे कि पितृपक्ष में मसूर की दाल नहीं बनते हैं। तो देखिए जब तक मेरी मम्मी थी तो बहुत कुछ मुझे पता चलता था और सीखने की कोई उम्र नहीं होती है, लेकिन बड़े बुज़ुर्ग इसीलिए कहा गया है कि बहुत ज़्यादा मतलब शिक्षित होते हैं और बहुत ज़्यादा हम लोग सीखते हैं, तो इसके लिए सॉरी है। और आप लोग का मतलब जो भी जेन्युइन कमेंट्स रहता है तो उसको मैं फॉलो करती हूँ। तो चलिए आज मैं बना रही हूँ अरहर की दाल और जल्दी से मैं दाल चढ़ा लेती हूँ, चावल। और आज ना बहुत ही डिलीशियस सब्ज़ी बनाने वाली हूँ, वो भी कदीमा की। और डेली थाली में तो मैं सब्ज़ी दिखाती ही हूँ, लेकिन अब जो है ना मौसम बिल्कुल चेंज हो रहा है और कदीमा की सब्ज़ी जो है ना अपने थाली में ज़रूर आप लोग खाएँ। और कोई भी इन्फेक्शन होता है उसके कारण आपको फीवर लगता है, क्योंकि अब देखिए बहुत सारा कभी बारिश कभी गर्मी, तो ये सीज़न जो है ना बहुत ज़्यादा ख़राब चल रहा है, तो कदीमा की सब्ज़ी ज़रूर खाएँ। और दाल चढ़ा रही हूँ तो एक चीज़ और मैं टिप्स देना चाहूँगी कि जो भी दाल में फेन यहाँ पर आ जाते हैं ना दाल बॉयल करने के बाद, तो उसको निकाल दे। इससे क्या होता है ना कि दाल जब खाइएगा ना तो कड़वा स्वाद लगता है। तो चलिए यहाँ पर मैं नमक और हल्दी सिंपल सा डाल देती हूँ और जो भी थाली लगाती हूँ तो मैं सिंपल ही दाल बनाती हूँ, लेकिन कभी मसूर कभी मूंग कभी अरहर की दाल बनाती हूँ। तो चलिए यहाँ पर मैं दाल बना रही हूँ और यहाँ पर मैं चावल चढ़ा दी हूँ। तो चलिए फटाफट से मैं कदीमा की रेसिपी भी दिखा देती हूँ और कि मैं कैसे बनाती हूँ। और क्योंकि कदीमा की सब्ज़ी जो है ना बहुत ज़्यादा हमारे हेल्थ के लिए भी बेनिफिशियल है। और कल मैं बहुत सारी सब्ज़ी लेकर के आई थी, तो देखती हूँ और अपनी थाली में क्या बना रही हूँ। तो आप लोग प्लीज़ वीडियो तक एंड तक बने रहेंगे और शेयर ज़रूर कर दे, और मुझे अच्छा लगता है आप लोगों का बहुत सपोर्ट मिल रहा है, तो वीडियो को शेयर ज़रूर कर दे। हमारी थाली है, इंडियन थाली है, मैं बिहार की थाली नहीं बोलूँगी। तो देखिए यहाँ पर मैं कदीमा काट ली हूँ और इसके छिलके के भी भुजिया बनते हैं। और देखिए यहाँ पे अरहर की दाल है और इसको मैं तड़का लगा दूँगी जीरा और सूखी मिर्च से। तो मैं जो जब भी कदीमा बनाती हूँ ना, इसे मीठा कोहड़ा भी कहते हैं, आप लोग क्या कहते हैं कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो जब भी मैं बनाती हूँ ना तो इसमें पंचफोरन के साथ बनाती हूँ और इसकी खट्टी मीठी भी सब्जी बनती है।
और पंचफोरन के बाद इसमें मैं डालूँगी दो से तीन देसी मिर्च, जो मेरी किचन की फेवरेट मिर्च है, और दो तेज़पत्ता और हींग मेरे पास ख़त्म है। हींग ज़रूर आप कदीमा की सब्ज़ी में डालिए, इसलिए मैं हींग स्किप कर रही हूँ। साथ में डेढ़ चम्मच मैं डालूँगी लहसुन का पेस्ट। और कदीमा की सब्ज़ी इतना स्वादिष्ट बनता है, बस इतना ही मसाले से मैं बनाती हूँ। और उसके बाद हल्दी, थोड़ी सी तीखी वाली लाल मिर्च, और अगर आप खट्टी मीठी वाली सब्ज़ी खाते हैं तो वन पिंच इसमें गुड़ डाल दें, बहुत टेस्टी लगती है। और मेरी मम्मी बनाती थी तो गुड़ डालती थी, लेकिन मेरे यहाँ कोई गुड़ डाला हुआ नहीं खाता है, तो इसलिए मैं स्किप कर रही हूँ।
और मसाले को अच्छी तरह से भून लेना है जब तक कि तेल नहीं सेपरेट होने लगे। और ये सब जो है ना थाली में ये सब सब्ज़ी भी लगाइए दाल चावल के साथ तो बहुत टेस्टी लगता है। और कोहड़ा की सब्ज़ी ना गरम गरम पराठे के साथ भी बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए यहाँ पर मसाले फ्राई हो गए हैं तो मैं यहाँ पर कोहड़ा जो कटा हुआ कोहड़ा को डाल दे रही हूँ। और इसके ना छिलके के भुजिया बहुत टेस्टी बनते हैं तो इसके छिलके मैं रख दी हूँ और नेक्स्ट थाली में दिखाऊँगी रेसिपी। और यहाँ पर चलिए हल्दी और सारे मसाले, मिर्च, लहसुन का पेस्ट डाल करके भूनने के बाद मैंने कदीमा डाला। उसके बाद ढाँक ढाँक के पका लेना है, बहुत ही स्वादिष्ट बन कर के तैयार होता है। और इसमें थोड़ा सा अगर काली मिर्च की आप मात्रा को बढ़ा भी सकते हैं। और एक रिक्वेस्ट आया है चटनी का तो देखिए कल की थाली में आपको एक नया चटनी का जायका मिलेगा। और क्योंकि लोग हैं ना जो देसी खाने के शौकीन है ना तो उनको थोड़ा सा चटनी की रेसिपी और भी चाहिए तो मैं बिल्कुल कल की थाली में लेकर के आऊँगी। और यहाँ पर देखिए काली मिर्च, लहसुन वाले यहाँ पर परवल फ्राई हो गए हैं और ये गरम गरम दाल चावल के साथ बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए यहाँ पर मेरे सारे सब्ज़ी बन गए हैं। और यहाँ पर गर्मा गर्म चावल निकाल लेती हूँ। और दिन के लंच थाली में ना बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आते हैं कि आज मैडम रोटी नहीं है। तो देखिए मॉर्निंग में हम लोग रोटी जो है ना नाश्ता में बना लेते हैं। हम लोग नाश्ता ही बोलते हैं मॉर्निंग की जो हम लोग ब्रेकफास्ट में हम लोग बोलते हैं सुबह का नाश्ता। तो चलिए यहाँ पर इसीलिए मैं दिन की थाली में सिर्फ़ गर्म चावल दाल दिखाती हूँ। और यहाँ पर मैंने लगा दिया है गर्मा गर्म चावल। उसके साथ मैं लगा दूँगी प्योर अरहर की दाल। और प्योर अरहर की दाल ना बहुत टेस्टी लगता है और ये इसे तुअर की दाल भी लोग बोलते हैं। तो एक कमेंट्स आया था कि अरहर की दाल क्या होता है तो देखिए इसे तुअर की दाल भी बोलते हैं। और सही में ये देसी थाली में ना तुअर की दाल मिल जाए और दाल चावल तो सिर्फ़ आप चटनी के साथ भी जो है ना खाना खा लेंगे। और ये दाल चावल जो होता है ना, ये पेट भर के भोजन होता है, जो आदमी खा करके ना सारा दिन अपना हार्ड वर्क कर सकता है। लेकिन उसके साथ।
और बहुत सारी ऐसी सब्ज़ियाँ ना अब विंटर वाले आने लगे हैं मार्केट में। और चलिए मैं लगा देती हूँ यहाँ पर आलू बैंगन की सब्ज़ी। और ये जो सब्ज़ी बनती है ना तो बैगन का जो छिलका नहीं उतारे और जिस तरह से शादी ब्याह में सब्ज़ी बनती है ना या भंडारे वाली आलू बैगन की सब्ज़ी तो बिल्कुल उसी तरह से स्वाद लगता है। और सिर्फ़ हरी मिर्च और पंचफोरन के साथ मैंने बनाया है। इसके पहले मैंने ये रेसिपी दिखाई थी धनिया पत्ता के तड़के के साथ, उस रेसिपी भी आप लोगों को काफ़ी पसंद आई थी। और साथ में परवल फ्राई और काली मिर्च वाली, और ये भी गर्मा गर्म अच्छा लगता है। तो ऐसा मत भूलिएगा कि थाली में बहुत परवल बहुत ज़्यादा है, मैंने चार ही परवल काटा है, चार से पाँच। तो एक आदमी के लिए काफ़ी है, हरी सब्ज़ी है, हरी सब्ज़ी खूब खाना चाहिए। और साथ में आज डिमांड था कि नहीं, मूली जो नया वाला मूली आया है तो बस इस तरह से चार फाँक करके दे दो और नींबू और हरी मिर्च और साथ में यहाँ पर कटहल के अचार। इसकी रेसिपी मेरे यूट्यूब वीडियो में है, मेरे प्लेलिस्ट चेक कर लेंगे। ये सूखा हुआ देसी अचार है, कटहल का अचार है, साथ में आम का भी अचार है। तो यहाँ पे मैं कटहल के अचार लगा रही हूँ और साथ में आज के पापड़ मैंने मसाले वाले फ्राई किए हैं। तो इसकी रेसिपी किसी दूसरे दिन आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो चलिए यहाँ पर मेरी थाली बन करके तैयार है।
आज मंगलवार स्पेशल प्योर veg thali आपको कैसी लगी तो अपना फीडबैक मुझे ज़रूर देंगे और शेयर ज़रूर कर दें। यूट्यूब पे देख रहे हैं तो सब्सक्राइब।